हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब वेलकम बैक टू दी कोशन आफ दा डे कोशन कैसे लग रहे हैं बच्चों को काफी इजी कोशन था आज का कोशन कोंफिडेंस गेन हो रहा है या नहीं हो रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है निट एक्जाम धीरे धीरे हमारी और आ रहा है हमें भी पूरी तयारी से निट एक्जाम से भिड़ जाना है ठीक है तभी तो क्रैक कर सकेंगे हम निट एक्जाम को बात करते हैं आज के कोशन की क प्रोटिस्ट कौन से हैं प्रोटिस्ट का कौन सा करेक्टर इन में हैं पहले बात करते हैं प्रोटिस्टा के बारे में क्या चीज है यह टेबल आपने कहीं देखी है याद केजिए यह टेबल हमारी NCRT में दी गई है बाइलोजिकल क्लासिफिकेशन में ठीक है और एक टेबल क्या शो कर रही है फाइब किंग्डम को शो कर रही है फाइब किंग्डम क्लासिफिकेशन किस ने दिया था आरेच पी टेकर सर ने दिया था 1969 में यहां कुछ करेक्टर्स को शो किया गया है कि कौन सा करेक्टर किस किंग्डम के अंदर किस टाइब से है ठीक है जैसे किसल टाइब किंग्डम मोनेरा के अंदर सभी प्रोकेरियोट्स को रखा गया है प्रोकेरियोट्स कौन से होते है प्रोकेरियोट्स वो होते हैं जिनके पास ट्रू नूकलियस नहीं होता याद आ गया सेल बायलोजी का question है ये बात तो हम आपसे शिरू से ही कहते आ रहे हैं आपस में interrelated है हर chapter आपस में biology का कोई भी chapter ऐसा नहीं है कि जो आपस में relation ना रखता हो ठीक है relation आपस में है और उस relation को ही हमने याद रखना है वहाँ से tricky question hard questions वहीं से बनते हैं ठीक है अब बात करते हैं जैसे cell type की kingdom monera में रखा गया है prokaryotes को बाकि सभी kingdoms में रखा गया है eukaryotes को ठीक है तो अब हमें question से related है protista तो protista के अंदर अब हमें पता चल चुका है कि eukaryotes तो है ठीक है अब किस type से eukaryotes है वो भी हम देख लेते हैं सेलवोल सेलवोल kingdom monera में जो present है उसकी composition है polysaccharides की और amino acids की polysaccharides amino acids बट बट सेलूलोज नहीं होता प्रोटिस्टा के अंदर कुछ में present है सेलवोल कुछ में नहीं है फंगई में जो composition है वो प्राइटीन की है एक unique character है इसका प्लांट के अंदर जो सेलवोल है वो सेलूलोज की है और animals में absent है याद आ गया nuclear membrane यहीं से पता चल रहा है प्रोकेरियोट्स है तो ट्रू नुक्लियस नहीं है nuclear membrane absent होगी यह सब eukaryotes है तो ट्रू नुक्लियस है सभी में nuclear membrane present होगी ठीक है बोडी organization यह हम हमारे question से related है बोडी किस रूप में survive कर रही है kingdom monera cellular form में kingdom protesta भी cellular form में है cell के रूप में है जबकी बाकी आगे जो है multicellular tissue tissue organ tissue organ organ system इस रूप में survive कर रहे हैं और हमारा जो question है बच्चो वो direct NCRT से है kingdom protesta के अंदर फर्स्ट जो लाइन है और सिंगल सेल्ड यूकेरियोट्स आर प्लेस अंदर किंग्डम protesta के अंदर सभी सिंगल सेल्ड यूकेरियोट्स को प्लेस किया गया है फर्स्ट लाइन है kingdom protesta की इसलिए कहा गया है NCRT की हर लाइन इंपोर्टेंट है उसको याद कर लीजिए memorize कर लीजिए समझ लीजिए एक बार पढ़ने से नहीं होगा NCRT को आपको तीन या चार बार कम से कम पढ़ना होगा और revision के time पर भी दुबारा से पढ़ना है ठीक है NCRT को कम से कम आपका निट एक्जाम तक पांच या च्छे बार पढ़ लेना है आपने तब आपको हर line का मतलब समझ में आएगा कि समझ में आ गया NCRT से direct question है वापिस चलते हैं हमारे question पर तो कौन सा option इसमें से correct हुआ option A single cell eukaryos option A इसका correct answer है आ गया समझ में आ गया कोई भी doubt हो तो पूछ लिजेगा hesitation नहीं रखनी है हमें knit exam तक हमारे सारे doubt clear कर लेने है ठीक है ताकि जब भी हम question को attempt करें जस्ट हमारा hand ऐसे ही चले अरे हम बिलकुल clear है कि right answer यही है ठीक है doubt है तो पूछना है call करके पूछ सकते हैं message करके पूछ सकते हैं comment करके पूछ सकते हैं ठीक है WhatsApp करके पूछ सकते हैं Facebook पर Instagram पर टेलिग्राम पर आप हमें रिवीजन के लिए और साथ ही साथ YouTube चैनल को share and subscribe कर लिजिए ताकि notifications आपको मिलती रहे डेली वीडियो की और साथ ही साथ निट से related कोई भी update होगा वो भी आपको मिल जाएगा अपना ध्यान रखना है अच्छे से पढ़ना है confidence lose नहीं करना है और confuse नहीं होना है thank you thank you very much हुआ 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 है